असलाम अलेकम बेरेस्ट फ्रेंड्स मैं हूं मुहम्मद अवाज हाश्मी और आज हम एक नया सेशन एक नया प्रोग्राम एक नहीं वीडियो क्लिप टी सीरीज शुरू करने रहे हैं अच्छे जी हमारी जो वीडियो क्लिप है वो CSS, PMS और PCS तीनों को कवर कर रही है और हमारे जो सब्जेक्ट है वो पाकिसान अफैस है लेकिन जो आज मैं टॉपिक लेकर आया हूँ वो सरसेद ऐमद खान है अगर सिर्फ हम CSS की बात करें तो CSS में प्रिटिकल साइंस पेपर 2 को भी कवर कर रहा है पाकिसान अफैस के पेपर में भी ये मौजूद है और हिस्ट्री आफ इंडो पार्क में भी मौजूद है यह टॉपिक बहुत इंपॉर्टिट है सीएस के हία ह founders के हावाले से बता रहा हम इसी तरह एगला हम PMS की बात करें तो यह उसके लिए प्रृटिट है PCS की बात करें तो यह उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टिट टॉपिक है अच्छा जी ये मेरी पहली क्लिप होगी स्वाले से एक्चली इस क्लिप का मकसर सरी ये जानना है कि मजीद मुझे एक क्लिप कंटीनियू रखनी है या नहीं ये मुझे आपके फिड़ बैक से पता चलेगा आपकी जितनी पजीराई होगी उस पजीराई के हिसाब से ये आहता किया जाएगा इस बात का अंदाजा लगाया जाएगा कि मुझे इस क्लिप को इस जो वीडियो सीरीज है इसको कंटीनियू रखना या नहीं रखना आज ही पहली ओगी जिसमें सरसलियत पात होगी और इसके लावजि इस क्लिप के अंदर मजég और भी पाकिस्तान के बारे में जो तारीख है और हमारे जो पाकिस CAS का पेपर है उसे कवर किया जाएगा लेकर ये डिपेंट करते हैं आप लोगों के अपडेट्स आती हैं, उसका लिंक भी नीचे मौजूद है, अगर आप चाहें तो इस लिंक के थुरू उस ग्रूप को भी शामिल कर सकते हैं, उसके कोई चार्जिस नहीं है, उसमें अपडेट्स आती हैं, पीडियो बुक्स आती हैं, वीडियो लेक्चर्स के लिंक आते हैं तो आपके लिए बहुत जादा यूस्पुल रहीगा अच्छे जी तो शुरू करते हैं अज हमारा टॉपिक जो है वो सरसेय दामत खान है सबसे पहले तो हम सरसेय दामत खान की बीफ हिस्ट्री देख लें जरा सा शॉर्ट लिंक के बारे में देख लें सबसेय दामत खान के बारे में कि सबसेय दामत खान दर असल इनके पैदाईश का भूँ इनके ड़ट का भूँ इनके जिंदे की जो माईस्टॉंज हैं वो कौन से हम माईस्टॉंज पैसिकली इनकी शादी यह वो सब नहीं देख रहें हम चुके politically और इनको as a social changer बात कर रहे हैं, तो फिर हम इनके milestones भी उसी दरान से रखेंगे, जी सबसे पहला तो ये पैदा का होते हैं, ये 17 October 1870, 1870 में ये पैदा होते हैं, 17 October 1870 में पैदा होते हैं, इनके वालित का नाम सेयद महमपत की है, इनके जिंदगी में जिए change आने शुरू होता है, वह actually यहां से है, जब ये 1869 में England जाते हैं, जभ ये इंगलेंड जाते हैं, इंगलेंड पहुँचने के बाद, जब यह इंग्लेंड पहुंचते हैं और वहां की तहजीद को, वहां के कल्चर को, वहां के कस्टम्स को जब यह देखते हैं एक तो यह यहां के कस्टम्स और कल्चर से होकर गए थे, यहां के कल्चर और कस्टम्स को यह बहुत ची तरह समझते थे पिर जब यह वहाँ गए जब इन्होंने उस culture को भी देखा तो अब दोनों culture के लिए इनके लिए comparison करना easy हो गया क्योंकि इन्होंने वो दोनों cultures के बारे में सिर्फ सुना नहीं है बल्कि उन दोनों cultures को feel किया, महसूस किया लहाजा अगर हम कहें कि यहाँ पर western culture को western culture मुतारिफ करवाने वाले सरस्यद हैं तो घलत नहीं होगा western culture मुतारिफ करवाने वाले कैसे जब हमारा lecture explain होगा मुकमा तो उसमें पता चलेगा लेकिन आपने lecture पूरा देखना है क्योंकि आपका सवाल किसी भी तरिके से या lecture के किसी भी इससे आपका सवाल आ सकता है तो अच्छा जी लंदन जाते हैं अच्छा जी 1879 में लॉर्ड डेल्टन इनको नॉमिनेट करते हैं as a member of imperial council इंपेरियर कॉंसल जो के हिंदुस्तान के लिए बनाई गई थी इंपेरियर कॉंसल का member इनको नॉमिनेट किया जाता है कि वह आप इंपेरियर कॉंसल यानि जो एक खास जो एक यू समझे लिए आसान अलफाज में भी वह समझा रहा हूं अच्छे जी इंपेरियर कॉंसल आसान अलफाज में यह समझें के एक ऐसी कमिटी थी जिसके जरीए हिंदुस्तान के फैसले करवाये जाते थे जिसमें हिंदुस्तान के लोग भी थे लेकिन यह वो लोग थे जिनको अंग्रेज हुकुमत अपॉइंट कर रही थी तो इनको लॉड डेल्टन है लॉड डेल्टन ने नॉमिनेट किया एजा मिंबर ओफ इंपेरियर कॉंसल उसके बाद कोई 9 साल के बाद ते लॉड डिफ्रेंड नाते हैं और इन्होंने सरसेद को मिंबर बना दिया सिवल सर्विस कमीशन का यह जो सिवल सर्विस होंगे उस जो इनको जो इक कमेटी होती है उस कमेटी का मिंबर बनाया यह बहुद बढ़ी अचुन्विमिन थी और इसके बाद 1898 में अलीगढ़ में सर सेद का इंतकाल हो जाता है यह सरविस हिस्ट्री है अब उसके बाद हम चलते हैं सरसेद की सर्विसीस पर चलते हैं जी तो अब हम सर्वसाइद की सर्विसिस की बात करने वागें लेकिन उससे पहले हमें ये जाना होगा कि सर्वसाइद की उसनी सर्विसिस जिनको अलिगर तहरीक भी कहा जाता है उनका बैसिक अब्जेक्टिफ क्या था यानि मकसद क्या था सर्वसाइद की तहरीक का यह जो पूरी तहरीक चलाई जिसके मुक्तलिफ सर्विसिस के मुक्तलिफ इससे भी है इनका एक्शली मकसद क्या था ये क्यों शुरू की गए इनको मैंटेन करने का इनको चलाने का अब्जेक्टिफ बैसे क्या था तो उसमें स आपने अगर सिंद्बूर्ड से पढ़ा है तो आपने मैट्रिक और इंटर में लाजमी तोर पे रस्म और रिवाज की पाबंदी के नुकसानात एक चैक्टर पढ़ाऊगा सरसायत का उसमें बैसिकली सरसायत ने यही कहा है कि आपके जो बैसिक चीजें ने जिसे किसी का नु पॉटेट किया वो जो दीगर तो तमामतर कोमों की जो रस्म और रिवाज और तहजीब और तमामतर चीजें जो मिक्स अप हो रहा था ने एक जो पलिंदा सा बन रहा था उसको बनने से रोका और वो जो एक खालिश शकल थी इसलाम की या भिन हमारी तहजीब की उसको नु मैं दिग जंग्याजादी होती है कि 1857 की वार फ अन्डरेणेंस होती है तो वड विंडेपांडЕंस के नतीज की हम इसे जंग्याजादी काते हैं लेकिन अंग्रेजों के नजर में यह रिवाल्ड था यानि इ裏 घर्दारी थी और इसी वह घर्दर कहते हूं उर्दों मे यह लगता था कि उन्हें उकसाने वाले हम थे तो अंग्रेजों की सबसे जड़ा नाराज़गी हम से थी कि तुम लोग थे जिन्हों ने उकसाया हिंदुों को जिन्हों ने उकसाया सिखों को और हिंदुस्तान की दीगर कौमें को तो अंग्रेजों और मुसल्मानों के दर्मियान एक नाराज़गी मौजूद थी और दूरों एक दूसरों के नफरत की जो निगाह से देखते थे सरसेयद ने उस इन्वायरमेंट को खत्म करने के लिए उनके दर्मियान जो एक खामोश सी चुपखलिश मौजूद थी जो नाराज़गी मौजूद थी उसको खत्म करने में पनी सर्विसे जदा की आपको याद होगा सरसेयद ने एक मैगसीन लिखा था आप मैं उसका नाम मेंशन कर देता हूँ यहाँ पे इंग्लिश उर्दु दोरों में मैं नाम मेंशन कर रहा हूँ causes of Indian reward उर्दु में बुलें तो अजबाबे बगावते हिंद अब याद आ रहे होगा अजबाबे बगावते हिंद या पिर causes of Indian reward ये जो दोनों ये चीज़ें थी इन दोनों चीज़ें ने ये बात वाजिक की तो बहुत देखो यहाँ पर तुम इस घगदारी कहते हो चलो ठीक है हमारे अज़िक जंग आज़ादी तुमारे चलो घदारी ठीक लेकिन अगर कोई event हुआ कोई बातिया कोई हाथसा हुआ तो इसकी कुछ reasons भी तो होंगे तुम हमसे पूछ रहे हो ये क्यों हुआ तुम भी तो बताओ तुमारी तरफ से भी तो कोई चीज़ें होंगी अब अंग्रेज़ों को ये clear करने के लिए ये जो ये basically किताब नहीं थी ये एक magazine थी ये एक मरासला आप कह सकते हो तो इस मरासले में इस magazine के तुम अंग्रेज़ों को ये clear किया कि देखो अगर कुछ हमारी तरफ से था अगर चलो 60% हमारी तरफ से था 40% आपकी तरफ से भी conditions आपने ऐसी start की ऐसी conditions को आपने build कर दिया कि हिंदुस्तान के लोग मुसल्मान ने हिंदुस्तान के लोगों के पास अब कोई चारा ही नहीं था उनके पास अब कोई रास्ता ही नहीं बचा था अब वो इतने उक्ता चुके थे और उक्ताए किसकी वज़ा से थे आपकी जो तो पॉलिसी इस थी उससे उपता है थे और दूसरी चीज़ इसमें सिर्फ मुसल्मान नहीं थे इसमें हिंदुस्तान की तमाम कौमी थी हम मुसल्मान लीड कर रहे थे लेकिन अगर तादाद की बात करें तो यस हिंदू की तादाद हमसे जादा थी लीडिंग फोर्स हम थे लेकिन जादा तादाद उनकी थी क्योंकि हम वैसे हैं माइनौरिटी में तो अजवाब में बगावत हिंद जो सरस्यद में लिखी उसके दरीए सरस्यद ने ये बात वाज़े की इसके बाद जो तीसरी सरस्यद की इस तहरीक के जरीए जो मकसद था अबजेक्टिव था वो कि यहां के लोग जो है उन सारी चीजों में बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बह कि मुसल्मान, modern sciences को और philosophy को भी समझ सेके इसके बाद सर सयद rational और enlightened view of life यानि जिन्देगी के मुख्तलिफ views भी बताना चाह रहते हैं कि भाई देखो असान अलफाद में से लाथ है भाई देखो आप race में भाग रहे हो आप अकेले race में भाग रहे हो और आप आगए first तो ये first आना first नहीं होता क्योंकि आप अकेले ही दोड़ रहे थे जब आपके साथ दूसरे competitors होते हैं तब आपको बता चलता है आपकी strength क्या है आपने अप तक सिर्फ अपने आपको ही पढ़ा है आपने अपने अकाइद को पढ़ा है आपने अपने मजब को पढ़ा है जब आप दूसरे मजब को भी पढ़ते हो दूसरे अकाइद को पढ़ते हो तब जब आप comparison करते हो तब आपको पता चलता है कि आपका मजब इसलाम कितना बहतरी है हम लोगे मुसलमान हैं, हम वो मुसलमान हैं जनें बताया यह वै तो मुसलमान हो, हमने झाठीक है हमने दिल से कभी इसलाम में रिसर्च नहीं की कि मैं बनू हाँ मैं मुस्लमान हूँ इस वयजा से हूँ तो सरसलियत बैसी कली यही बताना चाहे कि लाइफ के मुख्तिलिफ व्यूज भी हैं उन व्यूज को भी लोगों के सामने उजागर करने के लिए यू समझ सकते हम एक दिमाग खुलने के लिए यह इनकी एक व्यूज था और बहुत इंपॉर्टन्ट हमारे जो इंग्लिश लैंगलिज सीखने का कहा लेकिन साथ मैं फ़ज़ को मैंटेर रखने कर भी का है आपको याद होगा सारसेयद के बारे में आपने इंट्रमे और मैंट्रिक में पढ़ाये कि हिंदी उर्दू कन्टरवर्सी नासा नाफिस किया जा रहा था तो सारसेयद ही वह शक्स थे जन्हों ने उर्दू ज़़ान की बकार के लि आप उर्दू का दिफा कर रहे हो, दोसी तरफ आप अंग्रेजी को राइच कर रहे हो, और जब हम सरस्यद के राइटिंग स्टाइज इसको उसलूब निगारिश की बात करें, तो वहां पे भी हम देखते हैं कि सरस्यद उर्दू के कवाइद को नहीं मांगते हैं, बलकि उर हो, आप उनकी तहजीद को समझते हो, जब आप उनकी नैचर को समझ जाते हो, तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि आपका पाला पड़ा एक्चुली किस से, आपको ये समझ आ जाता है कि हो किस मेंटिलिटी के लोग हैं, तो देखो एक वज़ा तो ये, दूसरी वज़ा आपको प्रॉब्लम्स हैं, आपको difficulties हैं, आपको अपनी difficulties बयान करने के लिए अंग्रेज हुकूमत के पास जाना पड़ेगा, उनकी जबान सीखकर वह आपके जबान सीखकर आपके पास आपके difficulties पूछने नहीं आने वारे तो ये दो reasons हैं जिनकी वज़ा से सरसेयद ने अंग्रेजी जबान सीखने पर जोर दिया लेकिन उर्दू को भी maintain करके इसके बाद सरसेयद की जब हम services की बात करें जिनके अभी हम बात करने लगें तो सरसेयद की educational services हमें नजर आती है हमें सरसेयद की political services नजर आती है और social and cultural services हमें सरसेयद की नजर आती है जिन पर हम बात करने लगें अच्छा जी ये सारी चीज़ें अब आप सोच रहें से इतना सारा है तो सही लेकिन इसको याद कहां से करेंगे तो याद करने के लिए nots भी मौजूद है nots कैसे है वो clip के video के बिल्गुल end में बताऊँगा कि वो nots आप हासिल कैसे कर सकते है इसलिए आपने video end तक दिखिनी है था कि फिर मैं आपको बता सको कि आपने nots कैसे हासिल करने है जी तो फिरर सरसेये की service के हएव बात करना लिए जिनके बारे मैं मुखतसर अब देखाँ आब चले हम services की उंदर्ल रेटल in the Secondly सब स्बसेप्रज सेरसेये की educational services की तरफ सकते हैं तो सरसेयेdes ऐ malf- Обsystem 장 qualité रिणी त haw lists ken esther जो के धाजिबूर के तो सरसेयद वहां पर एक साइंटिफिक सुसाइटी की बुनियाद रखाती बुनिया इस सेमिट सूसाइटी का काम चाहिए इस स्थेमिड का काम था अंग्रेजी इक ताबों पुर्दु में करजुमा ता इससे होता है यह था कि इंदुस्तान के जो लोग थे चुंके वो अंग्रेजी जबान नहीं जानते थे ताके वो सीख सके इससे पहले हमारी बात हुई थी ना कि हार्मरी मेंटेन करना साइब सुसाइथ के जरीयिए उन किताबों का तरजम्हा करवा cały गाजिपूर अपने साथ yo लेकिन अब जिदी गाजीपूर में अपिसका नाम गड़न नाम अपिदा कुशाइटी हो गया और इससी में पढया जो फिरुद से जरी नाम मौश्मड नद यह जपार्थ लौध सब्सक्राइटी सप्सक्रार्ण प्रिवेशिज में एक काम तो वहीं था जो इस से पहले था जो अंगरेजी किताबे कि उनका पूर्दु में तरजमा किया जाये जो निससे पहले कर रहे थे तो एक काम तो वह था लेकिन अब इदाफी काम जो आया हो यह था कि मुसल्मानों से फंडिंग जमा करते और उस फं पूरे मुल्क में हिंदुस्तान में पूरे मुल्क में जहां मुसलमान मैजॉरिटी थी इस तहरीक के तहत उन तालिमेदारों की बुनियाद रखी गई और उनको पंडिक प्रोवाइड की सरसायद की इस तहरीक में पहले यह सिर्फ यू समझ लेकि पौदे के मांगे लेकिन पर भलती फुलती जा रही थी वह बढ़ती चली जा रही थी और तहरीक बढ़ रही और सरसायद ने कई सारे कॉलेजिस की बुनियाद रखी जिनको और सिर्फ दो साल के अंदर इन स्कूलों को कॉलिज का धर्जा दिलाने में भी सरसायद काम्याब हो अच्छे जी सरसायद ने बहुत सरी बुक्स भी लिखी हैं बहुत सरे मैगजिंज लिखियें उन मैग्जिंज उन बुक्स का दिकर आगे हमारे पास यहांबर मुशूद एक चार्षी कर चुके हैं जिसका क्या नाम था किया नाम था जी हाँ अजबाब बगावत हैंद का जिकर हम कर चुके हैं इसके लावाब सोशल में भी सरसेद किन किताबों के उन बात को सरसेद की बहुत आरजू थी सरसेद की बहुत चांग थी कि अब जो इन्होंने स्कूल और स्कूल के बाद कॉलिज काइम कर लिया वो यूनिवर्सटी भी काइम को उन्होंने भरपूर कोशिश की लेकिन उनकी जिंदेगी में कॉलिज काइम कॉलिज से यूनिवर्सटी का दर यूणिवर्सटी का दर्जा मिल रहा है और यह यूणिवर्सटी आज भी हिंदुस्तान में अगरह आजू है आज भी हिंदुस्तान में काइश यह कि लिए तकि हो पाख था जिसकी वजह चैसे के मैंने यहाँ पे सिंध स्माइे का । मैं ने थिकर किया, असिप्रूर्ध के मैंने थिकर थिए किया, यह थिए चुछिए किया वैंने क्यूंकि काइद आज़न जैसा लीडऱ् इस तहरीक वज़ा से पनपने लगा। वहुत इसी तरह डॉक्ट्टर अलामा मुहमद इभाल इस तहरीक वज़ासे, क्युक्स कि मुसलमानों पर एक तरह से तालीवी मैदान में तछ़त लगा दिया था, पाबंदिया लगा दिया था। मुसल्मानों को सलासल में बेडियों में चकड़ा दिया गया था तालीम के लिहास सरसे ती ये जो तहरीक थी ये तहरीक मुसल्मानों के लिए एक ऐसा सुमहरा रोशन बाप बन कर आई जिसमें मुसल्मानों पे जो अंगेरा सा छा गया था तालीम के लिहास से उसको धूर करने में अपना केरदार अधाग रहे और जितने मुसमान लीडऱ् पिल हमें नजर आते हैं तहरीक पाकिस्तान में वो तुमाम तर मुसलमान लीडर इस तहरीक की वज़ा से वजूद में आए कि अगर ये तेहरीक ना होती तो लीडर वजूद में नहीं आते बार इस पर ये तीनों पढ़ने के बाद उसके एफेक्ट हैं उन पर हम बात कर रहे हैं तो उसमें और जादा चीज निग गए हो जाए इसके बाद चले पहले उसके बाद प्लिटिकल देख लिए कानून बनाने के एक इसा इदारा काइं किया गया था इसमें हिंदुस्तान की लोगों से भी उनकी राय पूछी जाती थी और पिर सब मिलकर एक फैसला करते थे और हिंदुस्तान के लिए कानून बनाते थे अभी तो सर्सेयद की रिक्रमेंटीशन स्पे सडसीयद के बहुत पुरजोर इसरार पर हिंदुस्तान के लोगों ऑगी इस कॉंसल का इसा बनाया गया जिनमें न्माइलिगे होनी लगए थे लेकिन पहले जो लोग जो हिंदुस्तानी थे लेकिन उसस Minute इसे शामिल होने बहुत मुझा सर्भ सहयत हैं हमेशा मुसल्मानوں को सियसात में मुधाıkलत करने से आ using house अस्तुन किया अससर्भ सही स्थी एसलिए किया अग सोगर अपना कमिल्भी वज़ा िसे कma हैं स्यासभी चाहते ही थे मुसल्मान को इसास्त में करें दोटीं बात यह भी बात यह थी कि मुसल्मान अभी बहुत डर्रा कच्छे थे यह मैदान। क्या हम ने देखा क्यां अंग्रेजू Hep a मुच्छा साफ ढ़ा कि किस तरह हिंदों की और अंग्रेजों की साधिस से मुसल्मान तालिमी लिहाद से पीछे हो गए सरगारी नौकरियों के लिहाद से पीछे हो गए यानि कुल मिला कि हमें ये समझ आ गया कि अंग्रेजों ने मुसल्मानों से बदला लेने के लिए हिंदु को अपने साथ मिलाया और अब ये दोनों जब मिल चुके हैं तो मुसल्मानों को ये नुकसान दे रहे हैं और मजीद देंगे अब अगर मुसल्मान स्यासत में आ जाते हैं चुंकि अब ये कच्छे ये एक्सपिरियंस नहीं है और अभी मुगल उन्पे हुकुमत कर रहे हैं तो अच्छा सिर्फ अब मुगलों को ही मुसल्मान अबर तस्वर करने लगें तो पिर हो गया ना काम तो मुगल्स की जब हम बात करते हैं इंशालों उनके एक सीरीज करेंगे तो मुगल्स में स्टार्ट के जो छे हैं ना बस उन्हीं के दौर में मुगल हुकुमत की शान और शौकत नज़र आती है बाकि उन्हें तो किस तरह से मुगल हुकुमत चलाई है तो मुगल्स होते ह आवी इस चीज में बहुत सा कच्छे थे लहादा मुसलमानों को Participation करने से रोका बज़ सिरिफ हूँ ठीकिन वक्रिशन करें तो कहीं ऐसा नहों कि अपने अप को नुकसान दे जल complaining कहीं ऐसा नहों कि अपने आप के लिए ही कोई ऐसा घाटे का सोगा किये जाएं. इस वजह से सरसेयदे मुसल्मानों को इस तैरीक में participation से रोका, हिंदुस्तान के मुसल्मानों को सियासत में participate करने से रोका वज़ा सिर्फ इतनी. चिसके बाद सर स्यद नहीं के Jackson theory के idea को रिवाइज किया किया मतलबे किका सर स्यद नहीं डिया नहीं गिया था नहीं यह idea जा हैurgAlman यह और Hebi देखता है यह प्रेखने करान अन्य पाक के लावा on सेयद ने चुंके सर सेयद ने मुसल्मानों के लिए पहनी मरतबह कौम का वर्ड यूज किया है अब जब मुसल्मानों को कौम कह दिया तो हिंदू एक अलग कौम हो गए अब जब दो कि दो अलग को में हो गई कभी तो दो कौमों का नजरिया पेश हो सकता क्योंकि उससे पहले तो यही समझे जा रहाता है हिंदू मुसल्मान एक हैं लेकिन सरसेयद ने इस बात को वाजिए कि हिंदू मुसल्मान एक नहीं हैं यह दोनू अलग अलग हैं और टूनेशन खिवरी पेश की इसके लावा इसके बाद अगला पॉइंट जो हम आड़ी पढ़ चुके हैं कि हिंदू और मुसल्मानों के दर्मियान जो नफरत थी उस नफरत को खत्म करने में भी सरसेयद ने एहम करदार अदा किया वो कैसे मैंने अजवाब बगावत हैं कि मिसाल देकर समझाय इसके बाद प्रोटैक्ट उर्दू हिंदी उर्दू कंट्रोवर्सी हुई तो बनारस्ट में एक इजलास के दुरान कॉंग्रेस ने आइलान कर दिया नहीं वलके कॉंग्रेस मुझे याद नहीं थी या नहीं थी मुझे इसका एयर याद नहीं आए बरहल ये ऐलान हुआ कि वह यह हिंदुस्तान में हिंदी चलेगी और वैसे ही पहले ही पार्सी पे भी पावंदिया लगा दी गए थी अब जब उर्दू पर भी पावंदी लगाने ये बात की तो सर सेयद एक मर्द मुझाहिद की गणा उर्दू के दिफार के लिए सामने आते हैं और मुसल्मानों से कहते हैं कि अगर तुमने उर्दू जबान को भी छोड़ दिया तो फिर तुम्हारे पास अपनी तारीख की अकासित करने के लिए कुछ भी बागी नहीं रहे रहा है तुमारी तमाम तर तारीख तुमारा तमदन तुमारी तहजीर सब धुनबला जायेगी लिहादा उर्दू जबान तुम्हारे लिए अब बहुत एहम है और उर्दू जबान को ना छोड़िए अलबत्ता हिंदी उर्दू कंट्रवर्सी बहुत लंबी चीज़ है अभी फिलाल में अगर मुकमल उसी पर बोलने लगा तो थरा हम टॉपिक्स रट गाएंगो बारन हिंदी उर्दू कंट्रवर्सी के मौके भी सरसेयद ने उर्दू जमान के दिफार कि इसके बाद सरसेय कि इनफनरा करेंट गये आप वहां के जिंदगी गुजारी है आप कि आपने वहां के स्पप्राइब जेशन को को कंड़स्तान में जो मुसलिमानों पर हंदू Quantum लोगों को यह बता रहे हैं कि वहां उनसे पीचे हैं, हम Western countries से पीचे हैं, हमारे पीचे होने की रिजन क्या है? परदे तो एक Western country हम पर हुकूमत कर रहा है, और दूसरा Western country, यारी, France, दुनिया के प्रांस कितने ममालिक पे कबजा किये हुए, उस दौर में France बहुत आगे था, तो इतने सारे ममालिक पे कबजा किये होई बरतानियां हम पे हमला हम पे कब्जा किये हुए है और फ्रांस दीगर करी मुमालिक कब्जा किये हुए है तो यह वेस्ट्रूंट एंट्रीज में ऐसा क्या है कि यह इतनों जदा हावी है तो सर सेयदें के नेशनल इदम उनकी जो कौमियत का जज़बा था उसका बताया जो के शाया होता रहता था इसमें ज़र्णाज जो सोशल इस्वजोest थी जो माशुरती मसाइर के इसके जदें उसको जागर करवाए। बिया कि क नमें किस्त तर्म किस तरा सथ हैं सब्सक्राइब करते है मैं उन एच्छी ऐतर कौम किस तरह में तो इसलिए अफलाक यानि हमारी तारी ता ourselves इसके बब प्रीचिंग वेस्टरन सिविलाइजिशन वेस्टरन सिविलाइज़िशन यानि मगरिबी तैजीर में वो कौन सी चीज़ें हैं जिसकी वजासे यह वी हिंदुस्तान की मुसल्मानों को बताया और साथ-साथ इनकी जबान को समझने पर और इनका जो modern sciences है और जो philosophy है उससे जो लगाव है उसकी तरह भी हिंदुस्तान के मुसर्मानों को preaching और interact करने के लिए सरस्यद के अपनी services अच्छा ये तो हमने सरस्यद की तीनों तरह की services देख लिए अब तक हम सरस्यद की तहरी के बारे में बात कर चुके सरस्यद का जो पैसिक ब्रीफ वो ले चुके उसके बाद सरस्यद की अब्जेक्टिव कि आखे इसके बात कर चुके अलिगर तहरी के जो मुखतरे पर थे एजुकेशनल सर्वेसे और सोशल सर्वेसे इनका जायजा ले चुके अभी जो मुकमल तौर पर जो तहरी के अलीगर थी या सरस्यद की इनका impact क्या हुआ इनके effect क्या हुए तो जरा देख लेते हैं effect क्या हुए अच्छा पेपर के हवाले से याद रखना है कि आपको य इनके effect लिखना ही जरूरी हुए और यह चीज़ मेरे handout में भी मौजूद है और conclusion यानि इसका लब लुबाव यानि क्या समझा आपने उसको और उससे क्या समझा वो तमामते जीज़े भी handout में मौजूद है और handout हासल कैसे करना है जी जैसे ही मैं आपको event बता दो फिर मैं आ सरसेथ की services की वज़ान से मुस्टमान एक टैयर हो गया कि अगरेजी सीखना को बुभी बात नहीं है अंगरेजी सीखने का मकसद हमारा यह है कि अंगरेजि़ों के साथ हमारे तालुकात है वो मैंटेन रहें तालुकात बेतर हैं अंग्रेजी सीखने का हमारा मकसद यह है कि जो modern technology है जो ज़ीद तरजे तालीम है उसको हासिल किया जा सके तो सरसेयर की services से सबसे पहले तो इंवेस्टर एडुकेशन जो की यह develop होई हिंदुस्तान है दूसरी अगर हम बात करें तो मुसल्मानों में नेशनलिजम का इस्वर पैदा हुआ क्योंकि अभी कुछ देर पहरी हमारी बात होती कि सरसेयर ही वो शक्स हैं जिनोंने इंवेस्टान के मुसल्मानों के लिए कौम का लवज इस्तमाल किया अब जब उन्होंने कौम का लवज इस्तमाल किया और पर हिंदी उर्थो का इंट्रवर्सी आ गई तो अब यह मुसल्मान के जहन में यह बात क्लेर हो चुकी कि वह पहले अदा कौम है और पर टूनेशन थियोरी आ गई यह बात और क्लेर हो गई कि इसके पाद इसका तीसा जो अफेक्ट था मुसल्मान एकनॉमिकली अफलिफ्ट कैसे हुए एकनॉमिकली अफलिफ्ट ऐसे हुए कि अंग्रेशों के साथ उनके तालुकात भी बहतर होने लगे ते और सरसायद की एडुकेशनल से वजा से उनकी तालीमी मैदान में जो पस् तालीमी आफ्ता होके अच्छी मुलाजबतों पर लगने लगे तो यह दिया हो गए चौती चीज़ डिवलप्मेंट ऑफ उर्दू जिस तरह की बताया गया हिंदी उर्दू कंट्रवर्सी के बारे में हमने बात की तो सरसेयद ही वो शक्स हैं जिन्होंने उर्दू अज़ लित पर गोड़ते हो इसいつ dele सरसेयत की जब हम बात करते हैं तो इन्हें जढीद उर्दू नसर का बाणि का जाता है यानि मौने अट को मियुदू ये जितनी पर अबादू आसको बढ़ लागे ने पाकिस्तान मुव्मेंट, पाकिस्तान की मुव्मेंट में इंपॉर्टन रोल कैसे पाकिस्तान बनने से तरह पहले इंतकाल हो गया, अरे भी मैं नहीं तो बताया था कि SMIU जो बनी वहाँ से काईदे आदम पढ़के निकले इसी तरह पाकिस्तान के जितने लीडर्स हैं वो सब इसी तहरी की वज़ा से ही तालिमी आफ़ता हुए इसी तहरी की वज़ा से उस मकाम बे पहुंचे के पाकिस्तान के लिए जिदोजहत कर सके और मुसल्मानों को यह बावर कर्वाना कि yes we are سेपरेट ن이션 ये भी तो सरवस्यद 저희가 सरवस्यद नहीं तो बताया कि मुसल्मान aquela कालजा है तु पाकिस्तान के बनने में सरवस्यद का एक बहुत अहंने कारता है अगर हम अलएदा कौम की हैस्त पहिंचाने ना जाते तो कभी भी दो कौमी नजजरी की बनियाद पर हमें कहला लाता मुखलीकत को खासिल ना करता और यही आ गिया डोलेशन की विज़ी दो कौमी नज़री की बनियाद या फिर अगर अपने अदाज में कहूं तो इसको रिष्SU करने वाले एक मर्दाब फिर जिन्दा करने वाले सरसीयर धायमत्पान है और इसके बाद मुसलमानों के जिरो राइट से उनको वाज़े किया है के बैम्सलमान भी एक्वल सिर्शन्स रहे हिं लॊँर्ट है है और यह भी उतने ही हुकोग रखते हैं जितने हिंदू रखते हैं तो मुसल्मानों की निगार्ट कीवूद कीया अच्छा जी तो आज की लेक्चर के लिए इतना है अच्छा वह अगर आप हैंडाउट हासल करना चाह रहे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जब आप जाएंगे तो वहां पर वाटसब गुरुप का लिंक भी मौजूद है वाटसब गुरुप अब गुरुप में शामिल होने का भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं अच्छे आज की लिटना ही लेकिन लाजमी तौर फिट बैक दीजिएगा मैसेज के दरिए वाटसब पे या पर इसी के नीचे कॉमेंट चाहिए जो जो एक सिरीज है क्या इसे कंटीनिव रखना चाहिए यह इ कि नेढा चाहिए पीजिए आजिए लाजिए लाज़ा पर इस